Bihar भूमि सर्वे पर क्या है सबसे बड़ी दिक्कत, ये आप इस वीडियो में जानेंगे। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तुरंत सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको सारे इंटरेस्ट की खबरें इसी हमारे चैनल पर मिलती हैं। दरअसल बिहार में इन दिनों जमीन सर्वे का काम चल रहा है। लोगों से डॉक्यूमेंट जमा करवाए जा रहे हैं ताकि सरकारी रिकॉर्ड को ठीक किया जा सके। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि जमीन का मालिकाना हक पेश करने के लिए लोगों को खतियान केवाला से लेकर और भी कई तरह के दस्तावेज दिखाने पड़ रहे हैं। इसे निकलवाने में काफी परेशानी हो रही है। इससे नीतीश सरकार भी टेंशन में है, जल्द कोई बड़ा फैसला ले सकती है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बिहार के राजस्व मंत्री डॉक्टर दिलीप जायसवाल ने कुछ दिनों पहले लोगों को भरोसा दिया था कि कागजात जमा करने के लिए उन्हें और वक्त दिया जाएगा, तीन महीने और मिल सकते हैं। लेकिन विभाग के अधिकारी इससे संतुष्ट नहीं हैं। उनका मानना यह है कि सिर्फ तीन महीना बढ़ाने से दिक्कतें दूर नहीं हो पाएंगी। इसको कम से कम चार या साढ़े चार महीना कर देना चाहिए, यानी कि टाइमलाइन को बढ़ाना चाहिए। इतने कम समय में ये संभव नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि बिहार विशेष सर्वेक्षण एवं बंदोबस्त नियमावली 2012 के नियम थ्री के तहत लोगों को जमीन के कागजात के साथ एक स्व घोषणा पत्र भी देना है। अफसरों के मुताबिक यही सबसे बड़ी परेशानी का सबब है। सरकार भी जान रही है कि इसमें दिक्कतें आ रही हैं, इसीलिए सरकार इस पर गंभीरता से विचार कर रही है। सरकार मानती है कि अगर लोगों को कुछ वक्त और मिल जाए तो वो सारे कागजात जमा करवा देंगे, लेकिन जनता को तो दिक्कतें हो रही हैं और जनता को हो रही दिक्कत को लेकर सरकार कोई बड़ा फैसला भी ले सकती है। सर्वे के कागज जुटाने के लिए लोग इतने परेशान हैं कि सभी जिलों के अभिलेखागारों में रोज भारी भीड़ है। पुराने कागजात निकलवाने के लिए लोग लाइन लगा रहे हैं, हजारों रुपए खर्च कर रहे हैं। इसके बावजूद कई लोगों को इंतजार करना पड़ रहा है। सूत्रों के मुताबिक सरकार को भी इसके बारे में जानकारी है, इसलिए कुछ मुद्दों पर गंभीरता से विचार हो रहा है। हो सकता है कि कुछ दिनों में सरकार इस पर बड़ा फैसला ले और इसको लेकर के लोगों को इंतजार है ताकि उनकी परेशानी कम हो सके।